शिव जी कभी नहीं कहते है कि मेरे मंदिर में आना तो तुम परशाद लेकर आना याया शुमहा पुराण में कहीं पर भी नहीं लिखा कि संकर जी के मंदिर में जाओ तो लड़ू लेकर जाओ संकर जी के मंदिर में जाओ तो पेडा लेकर जाओ संकर जी के मंदिर में जाओ तो श्रीफल लेकर जाओ संकर जी के मंदिर में जाओ तो चिरोन जी लेकर जाओ संकर जी के मंदिर में जाओ तो सिंधाना लेकर जाओ संकर जी के मंदिर में जाओ तो पेडा लेकर जाओ किसी पुराण में लिखा है या? कहीं श्यू पुराण में नहीं लिखा कि संकर जी के मंदर में पेड़ा लेकर जाना या संकर जी के मंदर में श्रीफल लेकर जाना या संकर जी के मंदर में ये सामगरी लेकर जाना यहां तो लिखा शिव महा कुराण के अंतर का विद्धेश्वर सहीता में वर्णन किया संकर जी के मंदिर जाना तो तुम अपना दिल लेकर जाना तो महादेव भी तुमें दिल से लुटा कर भेज दे आप संकर के मंदिर में बहुत सारी सामागरी लेकर जाने की जरुवत नहीं है जो देवदीदे महादे उपर बेलपत्री चड़ी उसको उठा लो धोलो शिवजी पर बापी चड़ा दो अपने घर से एक लोटा जल लेकर जा बहुत सारा त्रिपुंड लगा लोगे या बहुत सरी माला पहें लोगे तो उससे भगवान तराप्त नहीं होगा भगवान को पाने के लिए निरमल मन सो मोही पावा मोही छल जिदर कपट नावा